हाई देर, दोस्तों, वेलकम टू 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 चैनल, नॉलेज इन जेनल, मेरे नाम है अमित कशप और आपका स्वागत है में इस चैनल पर और दोस्तों, आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं एक्चली क्या करने जा रहा हूँ मैं वो करने जा रहा हूँ, जिस टाइम आप देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं जी हैं दोस्तों, जैसे-जैसे मैं बोल रहा हूँ, अगर आपको background में एक music सुना ज़रूर दे रहा होगा और जैसे ही अगर मैं बोलना बंद कर दूँ तो यह वाला music loud हो जाता है और मेरे बोलते हैं के साथ ही यह music जो है यह dim हो जाता है तो दोस्तों ऐसा कैसे कर रहा हूँ मैं यह वाला चीज जो कहलाता है टेकनिकल टर्म में उसको बोला जाता है audio ducting और दोस्तों यह बहुत सिंपल सी चीज है बहुत automatically हो जाती है इसके लिए बहुत मशक्कत नहीं करने पड़ती है तो चलिए आईए अपनी computer screen पर चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि cyberlink power director की तरफ से यह वरा चीज उनको ने अपने जो software में inbuilt दिया हुआ है वो कैसे use करते हैं तो चलिए आईए computer screen पर चलते हैं और एक जो है audio यहाँ पर मैंने नीचे रख लिया है जो जिसके accordingly हम इसको set करेंगे Actually एक काम कर लेते हैं कि अगर आप सिरफ audio ऐसे रख दें तो sound कैसे आईगी एक बार आप वो सुन लीजिए Hi there, दोस्तों Welcome to the channel Knowledge in General मेरे ना मैं Amit Kashyap और आपका स्वागत है मेरे इस चैनल पर और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो भी live streaming करते है मेरे दोस्त So दोस्तों अगर आप इस वाली चीज़ को ध्यान से सुनें तो clip की जो अवाज है वो उससे match नहीं हो पा रही है The thing is की जो पीछे का background music वो इतना loud हो जाता है कि जो मेरे बोलने की voice है वो slow हाने लगती है और actually convey नहीं हो पाता है जो भी आपका subscriber आपकी वीडियो देख रहा होगा तो इसको solution दोस्तो simple सा यह है जो audio ducting में करना होगा वो आप देखेगा इस वाले नीचे वाले clip के उपर अगर आप mouse का right click करें तो एक इस तरह का window open हो जाता है इस window में आपको select करना है audio ducting यह बहुत जो edit audio के अंदर audio ducting यह click करेंगे तो दोस्तो इस तरह का window open हो जाता है इस तरह के window में आप देखेंगे sensitive level 65% में रखा हुआ है ducting level 91% रखा हुआ है main इन दो चीजों का ही सारा खेल है sensitivity और ducting level sensitivity का meaning यह है कि जो मेरी voice clip के अंदर आ रही है उस वाली voice का कितना परसंटेज उसकी sensitivity लेगा तो अगर मैं बात करूँ sensitivity की तो मैंने यह आप 65 रखा हुआ है इसको अगर आप 80-81 तक रखें तो बहुत ही बढ़ी है उससे क्या होगा कि कोई भी छोटा motor drop है उस पे एकदम से voice बढ़ेगी कि कम नहीं होगी तो जैसे मैंने आप इसको 81 परसंट रख लिया है ducting level का meaning है कि जो आपने background music जो लगा रहे है वो जब भी पीछे बजे यानि कि जब slow बजे तो कितना slow बजे तो वो 91 परसंट तक कम हो जाएगा यानि कि सिरफ remaining 9 परसंट की अवास सुनाई देगी तो इसको दोस्तों वैसे तो आप मैं यापर ok कर दूँगा लेकिन अगर आपका clip ऐसा है कि बहुत long clip है या long clips हैं तो उसके अंदर आप यहाँ पर apply to all clips and auto deducting तो इस track के उपर जितने भी song आप रखेंगे जितना बज़ी लंबा song हो तो उपर वाले track के accordingly वो अपने आपको set कर लेगा तो यहाँ पर इसको ok कर लेते हैं और यह यहाँ पर देखेंगा आप दोस्तों यह automatically set हो चुका है अब एक काम करते हैं दोस्तों अब इसको जो है हम सुनते हैं कि यह सुनाई में कैसे दे रहा है तो चलिए इसको सुनते हैं एक बर Hi there दोस्तों Welcome to the channel Knowledge in General मेरे ना मैं Amit Kashyap और आपका स्वागत है में इस चैनल पर और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो भी live streaming करते हैं मेरे दोस्त YouTube के उपर वो better live streaming कैसे दोस्तों आप देख रहे हैं कि जो मैं actually अपनी clip में voice बोल रहा हूँ वो बहुत clear show हो रही है और पीछे का background music बहुत ही mild चल रहा है वो सुने में अच्छा लगता है तो दोस्तों अगर आप भी audio ducting का जो है इस्तमाल करके अपनी वीडियो को बढ़िया करना चाते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्स्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा दिस अमित कशप signing off